Varun Gandhi का टिकट नहीं कटेगा प्रज्ञा जी। narendra modi Varun Gandhi का टिकट काटने की गलती कतई नहीं कर सकते। Varun Gandhi का टिकट narendra modi नहीं काट सकते प्रज्ञा जी। और मैं तो यहां तक कहूंगा कि Varun Gandhi की माता श्री का टिकट भी narendra modi जी नहीं काट सकते, क्योंकि ये इन
लेकिन रिपोर्ट्स ये बता रही हैं, सूत्र सूत्र हाँ, सूत्र ये कह रहे हैं कि कुछ रिपोर्ट्स कुछ रिपोर्ट्स जो हैं भाजपा के तमाम बड़े नेताओं तक पहुंची और उनके अनुसार तरीके से सरकार पर, Modi जी पर, BJP पर निशाना साधते रहे, उसका खामियाजा उठा सकते हैं, इसीलिए टिकट कट रहा था, इसीलिए टिकट कट सकते हैं। सूत्र बहुत मजबूत दावे दे रहे हैं, आप कह रहे हैं कि टिकट कटने नहीं वाला है।
प्रज्ञा जी, राज जब राजनीति में व्यक्ति प्रवेश करता है तो वो सबसे पहले एक गहना उतार कर फेंक देता है और वो गहना होता है बेशर्मी का गहना। तो राजनीति में उतरने के बाद सबसे पहले राजनीति राजनीति में उतरने के बाद सबसे पहले जो बेशर्मी का गहना है वो उतार कर, शर्म मर्यादा का जो गहना है वो उतार कर फेंकना पड़ता है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में प्रज्ञा जी, मैं दावे से कह सकता हूं, चाहे अखबार कुछ लिखे, चाहे गोदी मीडिया कुछ लिखे, चाहे राजनीतिक विश्लेषक कुछ बताएं, लेकिन मेरा अपना विश्लेषण ये कहता है कि पीलीभीत से Varun Gandhi का टिकट काटने की हिम्मत ना आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी में है, ना आज की तारीख में narendra modi जी में है, ना आज की तारीख में अमित शाह जी में है।
हम्म। हम्म।
Varun Gandhi का टिकट, Varun Gandhi का टिकट, वरुण, देखिए प्रज्ञा जी, कारण यह है कि जब भारतीय जनता पार्टी 400 का सपना, 400 का दावा करती है और उस 400 के दावे के नजदीक पहुंचने के लिए सारी पार्टियों से आगी दागी बेदागी जो मिलते हैं सबको इकट्ठा करके भारतीय जनता पार्टी अपने में भरते चलती है और इस भ-, इस भरान का, इस लदान का और इस, इस जो है, अ, ये जो सारे नेताओं को इकट्ठा कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, बस आना चाहे आओ आओ कबूतर आ, आ हो रहा है इस समय भारतीय जनता पार्टी में, वो क्यों हो रहा है प्रज्ञा जी?
क्यों बोल रहे हैं आप ऐसा? कारण बताइए, कारण बताइए। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
राजनीतिक सुचिता को ताक पर भारतीय जनता पार्टी ने क्यों रख दिया है? वो इसलिए रख दिया है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी 400 सीटों का जो नारा है उसके आसपास तक पहुंचना चाहती है।
हम्म।
हालांकि वो आज की परिस्थिति में स्पष्ट होता हुआ दिखाई नहीं देता, चार सौ, 400 सीटों के पास पहुंच सके भारतीय जनता पार्टी, ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई देता।
हम्म।
हालत तो 272 के आसपास पहुंचने के नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी हर हाल में कहती यह है कि 400 तक पहुंचना है, लेकिन उसकी जो मन मांगी मुराद है वो ये है कि 272 पहुंचा दो, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम, कैसे भी करके इस बार 272 पहुंचा दो। अब जब इस यज्ञ में narendra modi ऐरे गैरो नत्थु खैरो सबको शामिल कर रहे हैं, तो फिर Varun Gandhi में कौन सी सांप की लार लगी है भाई?
वरुण गांधी तो वैसे भी जो है राजनीति में एकदम चार्मिंग व्यक्ति हैं। वरुण गांधी का सिक्का बोलता है राजनीति के भीतर, उनकी शख्सियत है ऐसी कि वो जिस सीट से लड़ेंगे उस सीट पर एक करंट पैदा कर देते हैं, आसपास की सीटों में थोड़ा करंट दौड़ जाता है। तो वरुण गांधी को अगर पीलीभीत से हटाते हटाती है भारतीय जनता पार्टी तो अपनी एक सीट का लॉस कर देगी, एक सीट का लॉस कर देगी प्रज्ञा जी। चाहे वो वरुण गांधी को हटाए भारतीय जनता पार्टी तब लॉस कर देगी, और चाहे वरुण गांधी को जो है टिकट ना दे तब भी लॉस कर देगी। बातें दोनों एक है। कैसे दोनों दो चीजों में कैसे लॉस हो रहा है वो मैं आपको बताता हूं। दो चीजों में लॉस ऐसे होगा, अगर भारतीय जनता पार्टी वरुण गांधी को हटा देती है, ठीक, और किसी और को पीलीभीत से चुनाव लड़ाती है, और पीलीभीत से वरुण गांधी ने यह संदेश दे दिया है कि अगर कोई और भी लड़ेगा तब भी मैं वहां से चुनाव लड़ूंगा, और अगर वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ही खड़े हो गए तो भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली नहीं है, ऐसे भी नहीं जीतने वाली है। तो वरुण गांधी अगर नहीं भी जीत पाएंगे, अगर खुद भी नहीं जीतेंगे तो भी भारतीय जनता पार्टी को नहीं जीतने देंगे। मालपुआ कोई और खा जाएगा, भारतीय जनता पार्टी को अच्छे से मालूम है। और मैंने आज दोपहर में ये बात कही थी, मैंने दोपहर में ये बात कही थी कि वरुण गांधी का टिकट नहीं कट सकता प्रज्ञा जी, और समाजवादी पार्टी उस समय वरुण गांधी के सामने जो है डोरे डाल रही थी, और और प्रोफेसर रामगोपाल यादव का ये बयान भी आ गया था कि आप आप जो है वरुण गांधी को हम टिकट देने के लिए तैयार हैं, वरुण गांधी पर हम विचार करेंगे। akhilesh yadav तक का ये बयान आ गया था कि वरुण गांधी पर विचार किया जाएगा, हमारी कमेटी निर्णय लेगी, ये तक कह दिया था akhilesh yadav ने। अब आप ये देखिए प्रज्ञा जी कि जब ये हो गया उसके बाद अभी तुरंत थोड़ी देर पहले समाजवादी पार्टी एक लिस्ट जारी करती है जिसको छठी लिस्ट कहा जाता है कि यह समाजवादी पार्टी की छठी लिस्ट है, और इस छठी लिस्ट में समाजवादी पार्टी अभी तक वरुण गांधी के लिए स्पेस छोड़े हुई थी। लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं प्रज्ञा जी, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि समाजवादी पार्टी तक ये संदेश पहुंच चुका है। वरुण गांधी ने स्वयं ये संदेश पहुंचा दिया गया, पहुंचा दिया होगा कि अब आपके समर्थन की आवश्यकता नहीं है। हम जो राजनीतिक दबाव बनाना चाहते थे पर्चा खरीद कर, आपको मालूम नहीं है प्रज्ञा जी, आज दोपहर में एक राजनीतिक घटना बड़ी ये घटी कि वरुण गांधी के जो पीए या उनके जो प्रतिनिधि थे वो आते हैं दिल्ली से और और वरुण गांधी के लिए चार सेट का नामांकन पत्र खरीद लेते हैं कचहरी जाकर, चार सेट का नामांकन पत्र खरीदते हैं, और ये हवा फैल जाती है मीडिया में कि वरुण गांधी अब निर्दलीय चुनाव लड़ लेंगे अगर भारतीय जनता पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया तो वो निर्दलीय मैदान में उतर जाएंगे।
हम्म, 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 निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद उनकी प्रेशर पॉलिटिक्स काम कर गई और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये प्रेशर पॉलिटिक्स काम कर गई है, क्योंकि समाजवादी पार्टी की तरफ से तुरंत प्रज्ञा जी मिनटों में ये बयान आता है कि हम वरुण गांधी पर विचार कर सकते हैं, वरुण गांधी को टिकट नहीं मिला तो हम टिकट दे देंगे, ये बयान आ गया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
अब उसके थोड़ी देर उस प्रज्ञा जी एक चीज बात कंप्लीट कर लूं, उसके थोड़ी देर बाद ही समाजवादी पार्टी ने, ये बात पांच बजे की है और रात आठ बजते बजते समाजवादी पार्टी ने पीलीभीत से अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया।
भरत जी, जिस तरीके से, हाँ हाँ, आप अपनी बात कंप्लीट करिए, हाँ। हम्म।
समाजवादी पार्टी वेट एंड वॉच की स्थिति में थी कि अगर पीलीभीत से भारतीय जनता पार्टी वरुण गांधी को प्रत्याशी नहीं बनाती है तो फिर समाजवादी पार्टी वहां से पीलीभीत से वरुण गांधी को समर्थन दे सकती है, पीलीभीत से वरुण गांधी को टिकट भी दे सकती है, ऐसा ऐसा चर्चाएं चलने लगी थी।
घोषित कर दिया।
लेकिन अब समाजवादी पार्टी ने क्लियर कर दिया है कि पीलीभीत से भगवत सरन गंगवार ही उम्मीदवार होंगे सपा से, ये घोषित कर दिया है।
हम्म।
और इस घोषणा का मतलब बिल्कुल साफ और क्लियर है प्रज्ञा जी कि वरुण गांधी को पीलीभीत से भारतीय जनता पार्टी टिकट देने जा रही है। वरुण गांधी का टिकट भारतीय जनता पार्टी नहीं काट सकती, जितना मुझे लगता है।
आप अगर वरुण गांधी का नाम हटा दें पीलीभीत से तो दूसरा नाम आप बता दीजिए जो BJP का कैंडिडेट हो और चुनाव जीत सके।
हाँ, हम्म हम्म।
वहां पर किसान लॉबी है जहां पर विरोध हो। एक चेहरा नहीं है BJP के पास। BJP इसीलिए पिछले बीस दिनों से, दस दिनों से पहले पहली लिस्ट जारी की।
मैं आपको रोकूं मिनट के लिए। हमारे हमारे सिल्वर मेंबर, हमारे सिल्वर मेंबर बने हैं शहरयार शहरयार जैदी भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to silver to our channel, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मयंक जी प्लीज कंटिन्यू।
बिल्कुल वही मैं कह रहा था, पीलीभीत में आप दूसरा नाम नहीं ले सकते हैं वरुण गांधी के अलावा। वरुण गांधी, इसीलिए BJP ने वेट किया, वॉच किया कोई नेता मिल जाए, क्योंकि विरोध कर रहे थे, लेकिन नहीं मिला, तो आखिरकार BJP उन्हें टिकट देगी। भरत जी एकदम सही कर रहे हैं। रही बात आप Menka Gandhi कह रही हैं सुल्तानपुर, आपको याद है सुल्तानपुर में इससे पहले लोकसभा सांसद कौन था? वरुण गांधी थे। आपने पलटी की थी BJP ने पीलीभीत और सुल्तानपुर में, लेकिन अब उसी के लिए घातक है। आप दोनों का टिकट नहीं काट सकते हैं, क्योंकि सोनू मोनू सबसे बड़ा नाम थे सुल्तानपुर से, जिन्हें कहा जाता था कि वो वोट काट सकते थे, उन्हें दबा दिया गया, सोनू मोनू का नाम नहीं है। तो यानी अगर सुल्तानपुर की बात करें तो दो ही नाम पसंद किए जाते हैं, सबसे ज्यादा Menka Gandhi या वरुण गांधी। आप किसका टिकट काटेंगे? वरुण का काटेंगे तो माताजी नाराज होंगी, और माताजी का काटेंगे तो पीलीभीत के, और दोनों एक दूसरे के सीट रहे हैं। इससे पहले वो वहां थे और इससे पहले वो सुल्तानपुर थे। तो BJP के लिए जो भरत जी कह रहे हैं एकदम सही है, काट पाना बहुत मुश्किल है। सुल्तानपुर में कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो Menka Gandhi के अलावा दूसरा लड़ सके। एक नाम चल रहा था बहुत दिनों पहले राजेश्वर सिंह का लखनऊ से, लेकिन क्योंकि वो वहां के रहने वाले थे, लेकिन वो इस समय नहीं जा रहे हैं और उन्होंने इस चीज से दूरी भी बना ली है। जो अभी यहाँ पे हैं, जहां तक कहा जा रहा है वो लखनऊ ही रहेंगे और लखनऊ में जो है उनका दबदबा रहेगा, वो अभी सुल्तानपुर नहीं जा रहे हैं। तो BJP को कैंडिडेट जब तक अच्छा नहीं मिलेगा वो टिकट नहीं काटेगी, क्योंकि उसे 400 जीतना है। महाराष्ट्र आज देख लीजिए आप, नहीं घोषित कर पा रहे हैं सिर्फ इसीलिए कि उनके पास सिर्फ फुटव्वल हुई है। झारखंड में एक इनका विधायक टूट के चला गया। राजस्थान में वसुंधरा राजे के सबसे करीबी नेता थे, उन्होंने BJP का दामन छोड़ दिया, एक दो दिनों में कांग्रेस में शामिल हो जाएं। जम्मू कश्मीर में BJP के पूर्व मंत्री थे, उन्होंने भी BJP का दामन छोड़ दिया है। तो आप इसे हल्के में मत लीजिए, क्योंकि BJP दावा है 400, Modi का नारा है, Modi के आ, कहा जाता है कि Modi जो कह देते हैं वो होता है, Modi का मैजिक है। लेकिन मैजिक का भी तो डर है, मैजिक होगा कि नहीं होगा। 400 में 300 ला लें, ये बहुत बड़ी बात है। तो ये अभी तक आप देख रहे थे कि BJP में रोज शामिल हो रहे हैं, जिसको पा रहे हैं उसको शामिल कर रहे हैं। शरद पवार को ले लिया, राज राज ये ये राज ठाकरे, बिल्कुल ये राज ठाकरे को लाना
नहीं तो मैजिक क्या लग रहा है कि मैजिक कम हो रहा है क्या? मैजिक कम हो रहा है मयंक जी? हम्म।
नहीं, कौन सा, कौन सा मैजिक?
मैजिक कम नहीं है, बिल्कुल Modi का मैजिक कम है,
Modi magic, Modi magic.
अच्छा, ये राज ठाकरे को लाने का क्या, क्या
हम्म।
बिल्कुल उस अरे भरत जी, राज ठाकरे वही हैं
क्या मसला बना?
हम्म हम्म।
जिन्होंने उत्तर भारतीयों का, बिहारियों और भारतीयों को डंडा लेके भगाएंगे, यहाँ टिकने नहीं देंगे।
सही बात है, हाँ।
ये बिहारी और भारतीय,
और ब्रजभूषण शरण सिंह ने इसका विरोध किया था।
बिल्कुल बिल्कुल वही चीज मैं कहूंगा। बृजभूषण शरण सिंह ने कहा था कि राज ठाकरे आएंगे तो डंडा लेके भगाऊंगा यहाँ पर यूपी में। तो आप सोच लीजिए कहां से कहां राजनीति पहुंच गई है। बृजभूषण का टिकट कटने वाला है और राज ठाकरे की एंट्री हो रही है। तो आप सोचिए Modi को 400 लाने के लिए क्या ना करना पड़े, ये आप समझ सकते हैं प्रज्ञा जी, क्या क्या करना पड़ रहा है।
हम्म।
अजीत पवार ये वही नेता हैं।
जी, राज ठाकरे देखिए उत्तर भारतीयों के बहुत धुर विरोधी रहे हैं। वो भैया जी भैया जी कहकर चिढ़ाने वाले नेताओं में से भी रहे हैं। हमने वो दौर देखा है कि जब उत्तर भारतीय वहां पर ठेला लगाते थे, बताशे पानी पूरी जिसको कहते हैं महाराष्ट्र में, वो बेचते थे, तो उस समय कितना पकड़ पकड़ कर मारा पीटा जाता था और कहा जाता था कि जो है भैया जी लोग जो है यहाँ से जाएं, यहाँ से भगाओ इनको, ऐसा करो वैसा करो।
हम्म। हम्म।
आज भारतीय जनता पार्टी, हाँ।
भरत जी बहुत अपमान किया था, बहुत अपमान किया था। और मनसे की जो राजनीति रही है राज ठाकरे की, वो सिर्फ उत्तर भारतीयों और बिहार और यूपी तक ही सीमित थी। जो उनकी लॉबी थी जहां से वो दो सीटें जीत के आते थे, वो सिर्फ सिर्फ गाली देने पे आते थे कि उत्तर भारतीयों को कैसे गाली दी जाए, यूपी और बिहार के लोगों को।
हम्म।
उसी आधार पर ध्रुवीकरण पे वो चुनाव जीतते थे।
हम्म।
इस बार BJP उनको लेके आई है, क्या करें, अमित शाह से मुलाकात हुई है। उससे पहले देखिए अजीत पवार, जिन्हें BJP ने सबसे भ्रष्टाचारी नेता देश का बोला था, आज वो उन्हीं के साथ हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्हीं की पार्टी में है, उन्हीं में सिर्फ टोवल भी है। महाराष्ट्र की वजह से यूपी की सारी सीटें और देश की सारी सीटें रुकी हुई हैं। आज पहले चरण का नामांकन शुरू हो गया है, Varun Gandhi सेट उठाकर लेके चले आए हैं चार सेट।
हम्म।
आठ सीटों पर यूपी के चुनाव होना है, सीटें नहीं घोषित हो पा रही हैं। सिर्फ कारण क्या है? आप में आपको डर है ना, आपके नेता जा रहे हैं, चार राज्यों में छोड़ के चले गए, राजस्थान भी गए, वसुंधरा राजे करीबी हैं, तीन बार की सीएम रही हैं। ऐसा क्या दिक्कत हुई कि आपका नेता आपको छोड़कर जा रहा है? झारखंड में आपका विधायक, सिटिंग विधायक छोड़ के जा रहा है, क्या दिक्कत है आपके साथ?
हम्म।
आप हाँ उनको लेते हो, गीता गीता कोड़ा शायद नाम है, सबसे मधु कोड़ा, जिनके बारे में अमित शाह ने सदन में बोला था कि सदन में बोला था, बड़े जोर शोर से नारा दिया था, सारे सांसद पीछे तालियां बजा रहे थे।
हम्म, गीता कोड़ा, हाँ। सिटिंग सांसद है वो।
हमने अभी कुछ दिन पहले वीडियो भी निकाला था, सबसे बड़ा कोल घोटाला, फिर उन्होंने बहुत सारे नारे दिए थे, उसको आपने शामिल कर लिया।
हम्म।
तो आपका डर है, आपको ये चीजें डर पैदा कर, अमित शाह ने या मोदी ने, हम एक चीज कहेंगे प्रज्ञा जी, 2019 के चुनाव में तो ऐसा नहीं किया था ना, क्यों नहीं किया था?
हम्म, सही बात है,
आपको डर है तब मोदी मैजिक था, इस बार मोदी मैजिक नहीं है।
क्योंकि तब इतना डर नहीं था। बिल्कुल।
नहीं, जो आप मोदी मैजिक कह रही हैं, तब उनको भरोसा था मोदी मोदी मैजिक रहेगा, लेकिन इस बार मोदी मैजिक का जादू कहीं ना कहीं कम हो रहा है।
हम्म, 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 हम्म।